स्वागत है आप सभी के दोस्तों, मैं हूं abhinav singh और ये ऑनलाइन टेस्ट दसवां है, जुलाई अगस्त या फिर फ्यूचर में जब भी जिसका एग्जाम है सबके लिए इंपॉर्टेंट है ये। और ये टेस्ट चल रहा है आपका, टेस्ट में मैं मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो हर बार पूछते हैं वही मैं उठाता हूँ। और एक जैसे मैं हमेशा बताता हूँ कि सुपर मास्टर मैं बनाया हूँ, उसको पढ़ के लाखों लोग पास हुए हैं, एक दो लोग नहीं लाखों लोग पास हुए हैं, समझ गए बात? तो जान लेना ये बात। और ई बुक जो है पीडीएफ, उसमें मैं डिस्काउंट भी दे दिया हूँ, ट्रिपल सी जुलाई 2020 लिखोगे तो डिस्काउंट आपको मिल जाएगा, बहुत सस्ता। और जान लो सिर्फ सस्ता ही नहीं है वो, बाकी सबका जो पीडीएफ, हमारा जो पीडीएफ बहुत डिफरेंस है, इतना ज़मीन आसमान का डिफरेंस है, इतना जान लेना। मेरे जो क्वेश्चन है वो ओरिजिनल एकदम मतलब सेंटर से मिलते हैं, बस इतना जान लो, ज़्यादा मैं बताऊंगा नहीं, सीक्रेट है वो बहुत कुछ उसमें, लेकिन एकदम 100% ओरिजिनल क्वेश्चन ऑप्शन के साथ आपको एग्जाम में मिलेंगे। तो जो ले चुके हो लोग अच्छे से उसको पढ़ो, और जो लोग नहीं लिए हो लेना चाहते हो फटाफट ले लेना, डिस्काउंट 24 आवर के लिए ही है ये वैलिड, बस तो ले लेना सब लोग, ठीक है। और 8 बजे डेली क्लास भी मतलब चलाता हूँ मैं टेस्ट के लिए आपके लिए। और अभी मैथ की क्लास मेरा देखो दोस्तों, मेरा फेवरेट जो सब्जेक्ट है कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए मैथ और रीजनिंग दोनों है, रीजनिंग और मैथ। तो जो लोग भी किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो बहुत जल्द, बस ट्रिपल सी मेन चीज़ क्या हुआ, थोड़ी सी प्रॉब्लम हो गई थी मुझे, एक्सीडेंट हो गया था, इस वजह से मैं नहीं चला रहा था क्लास। बहुत जल्द मैं एक दो दिन बाद उसकी क्लासेस स्टार्ट करने वाला हूँ, ठीक है, रीजनिंग और मैथ की। तो सब जिनका एग्ज़ाम है, मतलब कोई सा भी कॉम्पिटेटिव एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो, पढ़ना ज़रूर, देखना, किसी से पूरे इंडिया में कोई भी टीचर होगा किसी से कम पढ़ाऊँगा तो बताना, ठीक है, तो चले जाना, नहीं तो पढ़ना सब लोग, इतना गारंटी के साथ बता रहा हूँ मैं। मेरा फेवरेट है रीजनिंग और मैथ, ठीक है। अभी तो कंप्यूटर तो फेवरेट था ही नहीं, तो बहुत जल्दी टाइम वैसे 7 बजे डिसाइड किया हूँ, आप लोग बताना टाइम, उसी हिसाब से मैं डिसाइड करूँगा। बहुत जल्दी सारी व्यवस्था करके मैं थोड़ा ठीक हो जाऊँ इसलिए, ठीक है। चलिए बिना देर किए फिर शुरू करते हैं, और वीडियो को लाइक करना सब लोग कर देना, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन आज का, पेटीएम ई कॉमर्स और ई वॉलेट बोथ, बोथ मतलब दोनों, मतलब पेटीएम जो होता है वो ई कॉमर्स भी है और ई वॉलेट भी है, ये ट्रू है या फॉल्स ही पूछ रहा है। तो इसको आपको ट्रू ही करना है क्योंकि पेटीएम अब ई कॉमर्स सुविधा भी देने लगा है, ठीक है। नेक्स्ट हमारे सामने है 1956 में एआई क्रांति की शुरुआत करने वाला सम्मेलन आयोजित किया गया था। आपको मालूम होना चाहिए कि मैं सारे क्वेश्चन वही बताता हूं जो ट्रिपल सी में पूछे जाते हैं। उसमें होता क्या है मैं आपके बताता चलूँगा, पूरे टेस्ट में समझा दूंगा कैसे आता है क्वेश्चन उनका। उनका एक डेटाबेस होता है, उसी में से सौ सौ प्रश्न, सौ सौ प्रश्न सबको देते हैं आप सबको, समझ रहे हो बात। डेटाबेस में उनके 2000 लगभग मान लो 2000 क्वेश्चन है, तो 100 क्वेश्चन उठा के कहीं से भी दे देंगे आपको, समझ रहे हो बात। और हर महीने कुछ क्वेश्चन लोग नया ऐड कर देते हैं, नया मान लो पचास सौ पचास क्वेश्चन नया ऐड कर देते हैं। तो वो जो नया ऐड करते हैं ना वही मुझे पता नहीं रहता, बाकी सब मैं आपको बता देता हूँ लगभग लगभग, इतना मान के चलना। तो ये क्या कह रहा है कि एआई क्रांति 1956 में कौन शुरू किया था, यही पूछ रहा है। तो इसका सिंपल सा उत्तर आपका होगा डार्टमाउथ।
एआई मतलब होता है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। दो तीन बातें आपने सीख लिया। उन्नीस सौ छप्पन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस शुरुआत हुई डार्टमाउथ यूनिवर्सिटी में, ठीक है, यूनिवर्सिटी एक तरह का ये। एग्जाम्पल आप क्लाउड कंप्यूटिंग में से क्लाउड कंप्यूटर का एग्जाम्पल कौन है? हार्ड ड्राइव है, पेन ड्राइव है, गूगल ड्राइव है या फिर सभी। जैसे मैंने बताया हर महीने कुछ नया ऐड करते हैं, तो जैसे पिछले महीने जो नया था वो मैं आपको एक सुपर क्लास में बता दूंगा। सौ प्रश्न मेरे पास रखा हूं मैं बचा के। मतलब नया का मतलब होता है कि जैसे कभी कभी क्या होता है पिछले महीने वाला भी नहीं बताया रहता, जो जो नहीं बताया वो मैं सौ प्रश्न रखा हूँ, उसको मैं बहुत जल्दी बताऊंगा। एक दिन पहले मैं बता दूंगा आपको कब सुपर, कोशिश करूंगा कि फर्स्ट फरवरी को आपको सुपर क्लास दे दूं मैं। इसका उत्तर वैसे होगा गूगल ड्राइव। गूगल इंटरनेट पे क्लाउड कंप्यूटिंग का मतलब होता है इंटरनेट पे कोई चीज़ आपको सुरक्षित रखना। तो हार्ड ड्राइव, पेन ड्राइव ये सब इंटरनेट होते नहीं, ऑफलाइन होते हैं। गूगल ड्राइव इंटरनेट होता है। किसी कंपनी का सबसे ज़्यादा नुकसान कब होता है? हार्डवेयर चोरी होने पे हो जाता है, डेटा चोरी होने पे होता है, सॉफ्टवेयर चोरी होने पे होता है, या फिर इनमें से कोई नहीं। हार्डवेयर मतलब जैसे कंप्यूटर ही चुरा ले गया कोई, डेटा का मतलब आपकी कोई बहुत सारी जानकारी चुरा ले गया, सॉफ्टवेयर मतलब कुछ सॉफ्टवेयर चोरी से कुछ भी चुरा ले गया। तो इसका उत्तर आपका होगा डेटा। डेटा बहुत इंपॉर्टेंट होता है दोस्तों, उसमें बहुत सारी इन्फॉर्मेशन होती है, उसको कोई चोरी कर ले तो आपका नुकसान होना तय है सबसे ज़्यादा, इसलिए यही उत्तर होगा। भारत में वाणिज्यिक बैंकिंग प्रणाली कॉमर्शियल बैंकिंग सिस्टम शामिल है। तो मतलब जो वाणिज्यिक बैंकिंग प्रणाली है उसको बोलते हैं इंग्लिश में कॉमर्शियल बैंकिंग सिस्टम। तो इसमें कौन कौन शामिल है, कौन कौन से बैंक है? तो बोल रहा है कि regional rural bank, cooperative bank है ना, schedule and non schedule banks और nationalise and private banks, land development banks. तो इनमें से कौन सा है जो इनमें शामिल है कॉमर्शियल बैंकिंग सिस्टम? तो आपका उत्तर इसमें होगा कि बी नंबर जो लिखा है schedule and non schedule banks. इसका मतलब समझ लो, शेड्यूल का मतलब होता है जो बैंक आरबीआई के गाइडलाइंस को फॉलो करते हैं, उसके हिसाब से चलते हैं, और नॉन शेड्यूल मतलब जो बैंक उसके गाइडलाइंस को नहीं करते, मतलब वो फ्री होते हैं। अब देखो क्या समझा आपने, तो दो ही तरह के बैंक देश में है। शेड्यूल में सारे बैंक आ गए, नॉन शेड्यूल दो तीन बैंक वो भी आ गए, मतलब टोटली बैंक जितने हैं सब कॉमर्शियल बैंकिंग सिस्टम में शामिल हैं। समझ गए। वर्ष उन्नीस सौ छियानवे में घोषित पूंजी पर्याप्तता मापदंड लागू होता है, मतलब capital adequacy norms is applicable to कौन कौन से बैंक में होता है? Nationalise bank, private sector bank, cooperative banks या फिर फॉरेन बैंक्स। मेरे क्वेश्चन दोस्तों कोई भी गेस वाला क्वेश्चन नहीं रहता, कोई भी मतलब सीधा सीधा ओरिजिनल क्वेश्चन है ट्रिपल सी के। ये जितनी जल्दी आप लोग समझ जाओ उतना ही अच्छा है आपके लिए, बस इतना समझ लेना। सेम टू सेम ऐसे क्वेश्चन पूरा का पूरा आएगा आपके एग्जाम में भी, यही इतना जान लेना। तो इसका उत्तर आपका होगा नेशनलाइज्ड बैंक। नेशनलाइज्ड बैंक बोले तो जितने भी सरकारी बैंक होते हैं उसको नेशनलाइज्ड, राष्ट्रीयकृत होते हैं, वो सारे राष्ट्रीयकृत में आते हैं। कंप्यूटर आपस में किससे जुड़े होते हैं? नेटवर्क, नेटवर्किंग, इंटरनेट या फिर इंटरनेट नेटवर्किंग।
तो इसका सीधा सा उत्तर हो जाएगा नेटवर्क, सीधा सा उत्तर नेटवर्क, ठीक है। ईथरनेट यूज्ड इन, ईथरनेट कहाँ इस्तेमाल होता है? जो लोग अच्छे सुपर मास्टर पढ़, बहुत लोग पढ़ लिए, मुझे पता है उनका स्कोर भी अच्छा जाता होगा, तो लोग बहुत अच्छी बात है, दोबारा पढ़ लो, तिबारा मतलब टाइम बचे तो ट्रिपल सी फुल कोर्स है, लिब्रे ऑफिस है, सभी इंपॉर्टेंट है। तो ईथरनेट कहाँ पे इस्तेमाल होता है? लैन में। ये तो सिर्फ क्वेश्चन बता रहा हूँ मान लो मैं। नेट बैंकिंग सेवा भारत में ई बैंकिंग के अंतर्गत नहीं आती है, ट्रू है कि फॉल्स? ये तो मान लो आपका सिर्फ प्रैक्टिस सेट है, क्वेश्चन ही है, जिसको मर्जी क्वेश्चन पढ़ना क्वेश्चन पढ़ो, जिसको मर्जी बहुत कुछ सीखना है तो ट्रिपल सी फुल कोर्स है और लिब्रे ऑफिस है, बहुत लोग देखते रहते हैं, मैं जानता हूँ, वो तो पता ही चलता मुझे जो जो मतलब कितने लोग पढ़ रहे हैं, क्या क्या पढ़ रहे हैं। तो लोग सीखना चाहते हो सीखो, सब कुछ अवेलेबल है, कुछ भी छोड़ता इसीलिए नहीं हूँ मैं। अब जल्दी से पूछते हो कि जल्दी से कौन सा पढ़ें तो बता देता हूँ मैं, सुपर मास्टर पढ़ो। तो आपको क्या करना है, नहीं आती बोला तो फास्ट करना है, वो एक ही बात है दोनों, नेट बैंकिंग ई बैंकिंग एक ही चीज़ होती है, इसलिए आपको फॉल्स करना नहीं बोल रहा है। ये ई वॉलेट के प्रकार हैं, कौन सा है? Semi closed, closed, both, none. तो ई वॉलेट दोस्तों आपको पता होना चाहिए कि दो प्रकार के होते हैं, सेमी क्लोज और क्लोज। तो दोनों जैसे सेमी क्लोज क्या होता है कि बहुत सारा काम कर लेते हो आप, पैसे ट्रांसफर कर लिए, कुछ कर लिए। क्लोज मतलब क्या हो गया कि जो चीज़ें जैसे सिर्फ उस जिसमें है वो पैसा आपका उसी में रहेगा, वो उसी में शॉपिंग करो, उसी में कुछ करो, ऐसा सेमी क्लोज क्लोज दो तरह के होते हैं। देखो अमेजन भी अपना वॉलेट देता है, सब देते हैं थोड़ा थोड़ा करके, तो इस तरह से दो तरह के वॉलेट आपका होता है। ईथरनेट डेटा कितने बिट का होता है? Ten megabits per second, ten bits per second, ten kilo. देखो इसमें सब बिट्स ही दिया, बाइट नहीं दिया, बिट्स ही दिया है, सब बिट्स दिया, बाइट पे ध्यान मत देना। जैसे मेगा बाइट होता है तो बाइट नहीं बल्कि बिट्स है, तो आपको टेन मेगा बिट्स पर सेकेंड ही करना है। ईथरनेट की स्पीड दस एम बी पी एस, मतलब एम बी पी एस मतलब मेगा बिट्स। गूगल ड्राइव की स्टोरेज क्षमता, तो गूगल ड्राइव के बारे में जैसे हम लोग जो यूज करते हैं वो अलग होता है, जैसे जनरली हम लोग फ्री वाला यूज करते हैं वही गूगल ड्राइव, और क्वेश्चन भी समझ लो वही पूछेगा आपका, मेनली वही क्वेश्चन पूछेगा, वो ऑप्शन के हिसाब से तो वही पूछ रहा है। तो आपको करना है पंद्रह जी बी। हम लोग जो यूज करते हैं गूगल ड्राइव, कभी देखोगे ना पंद्रह जी बी होता है वो टोटली उसका जो स्टोरेज क्षमता। लेकिन एक होता है बिजनेस प्लस, तो फ्री नहीं होता, पेड होता है। तो बिजनेस प्लस वाला पाँच टी बी होता है, टी बी टेराबाइट, तो वो अलग हो गया। लेकिन हमारा पंद्रह जी बी करना है आपको गूगल ड्राइव पूछे तो अगर पाँच टी बी दिख गया तो आप कर देना, क्योंकि बिजनेस प्लस वाला करते हैं, लेकिन वो फ्री नहीं होता, पैसे लगता है उसमें। Which command will show you will you chose to convert column of data into row. Data को कॉलम में डेटा को कॉलम को रूम में, मतलब ये है रो लिखा हुआ है पर रूम हो गया, कैसे बदलें समझ सकते हो आप कि कॉलम को रो में बदलना है, ये रो ही है, कॉलम को रो में बदलना है कुल मिला के। तो आप क्या करोगे, paste, transpose, paste special, cut and paste या फिर नन ऑफ। किसका इस्तेमाल करोगे आप? पेस्ट ट्रांसपोज, इसका इस्तेमाल करके आप किसी भी जो डेटा है कॉलम को रो में बदल सकते हो। आप बात समझे कि नहीं? लिब्रे ऑफिस राइटर एक फॉर्म में जानकारी दर्ज करने के कई तरीके प्रदान करता है, जिसमें check box, option buttons, text box, pull down lists and other items, जिन्हें सामूहिक रूप से जाना जाता है। तो हिंदी इंग्लिश दोनों मिक्स कर दे ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो, सब लोग समझ सको, समझे? तो ये सारी चीज़ें होते हैं जिन्हें सामूहिक रूप से क्या हम जानते हैं। अब ये सब आपको अगर सुपर मास्टर पढ़ोगे तो मिलेगा मिलेगा। सुपर पहले पढ़ना है आपको, पहले बता देता हूँ मैं। सुपर क्लास पहले पढ़ लेना, फिर उसके बाद मास्टर क्लास रिवर्स ऑर्डर से पढ़ना है नीचे से। तो इसको टोटली मिला के हो जाएगा फॉर्म कंट्रोल, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। यूएलएसआई किस पीढ़ी में लागू किया गया? अब यूएलएसआई मतलब होता है ultra large scale integration, LSI मतलब होता है लार्ज स्केल इंटीग्रेशन। तो उसी में वीएलएसआई एक होता है वेरी लार्ज स्केल इंटीग्रेशन, फिर यूएलएसआई हो गया अल्ट्रा। तो समझते चलो, सब समझना चाहिए आपको। यूएलएसआई सिर्फ पूछता है अगर अकेले तो फोर्थ फिफ्थ जनरेशन आपको करना है, क्योंकि यूएलएसआई फिफ्थ में शुरू हुआ। और अगर बाकी पूछे जैसे एलएसआई और वीएलएसआई, ये दोनों फोर्थ जनरेशन में आपको करना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। निम्नलिखित में से एक विशिष्ट एथिकल हैकर की विशेषता नहीं है, मतलब एथिकल हैकर की विशेषता नहीं है। संगठन के लिए सुरक्षा का उच्चतम स्तर है और पेशेंस होना चाहिए, परसिस्टेंस और परसेवरेंस, नेटवर्क कमजोरियों के दौरान की प्रक्रिया को समझता है, विंडोज़ का उत्कृष्ट ज्ञान, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। क्वेश्चन को समझना पहले, फिर उत्तर देना तो ज़्यादा आसान हो जाता है आपके लिए। पहली बात तो आपको दोस्तों ये पता होना चाहिए कि एथिकल हैकर होते कौन है। एथिकल हैकर होते हैं जो लीगल काम करते हैं, जैसे गवर्नमेंट के साथ सीबीआई में एथिकल हैकर रिक्रूट किए जाते हैं। सीबीआई के ऑफिसर बहुत सारे होते हैं जो एथिकल हैकर होते हैं। एनआईए जो होता है ना, उसमें भी होते हैं, आईबी में भी होते हैं। तो ये लोग क्या करते हैं, ये लोग जो मतलब नेगेटिव लोग हो, टेररिस्ट हुआ, कुछ हुआ लफड़ा, तो उसके लिए ये यूज किए जाते हैं। ये लोग मतलब काम करते हैं, सबका हैक कर लेंगे कंप्यूटर वगैरह। तो क्या करें, विशिष्ट विशेषता नहीं है तो आपको ए नंबर जो लिखा है ना, संगठन के लिए सुरक्षा का उच्चतम स्तर, ये चीज़ आपको करना है। बाकी ये तीनों उसके अंदर होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं।
Material consisting of text and numbers is best presented as, text और संख्या को सबसे अच्छे ढंग से प्रस्तुत कर सकते हैं। Table slide, layout slide, bullet slide, title slide, किसके द्वारा? तो इसमें आपको क्या करना है, टेबल स्लाइड ही करना है। सबसे बेस्ट तरीके से टेक्स्ट संख्या सब कुछ है तो टेबल के रूप में बदल कर दोगे तो बहुत अच्छा प्रस्तुति हो जाएगा। सुरक्षा पर हमले के खिलाफ पर्यावरण को सुरक्षित करने के निम्नलिखित में से कौन सा एक कारक नहीं है? मतलब पर्यावरण सुरक्षित जो होता है उसके खिलाफ कौन सा एक कारक नहीं है? System of configuration, education of hacker, business strategy of company, the network architecture. इन चारों में से ऐसा कौन लग रहा है जो पर्यावरण के लिए अच्छा नहीं है? कुल मिला के समझो बात, पर्यावरण को सुरक्षित, तो इनमें इन चारों में से कौन ऐसा है जो पर्यावरण को सुरक्षित नहीं रखता है? तो अपना द बिजनेस स्ट्रेटेजी, मतलब जो बिजनेस रणनीति जो बनाते हैं जो लोग, वही अच्छा नहीं है हमारा। बाकी सब देखोगे तो सब सबसे पर्यावरण से कोई मतलब नहीं है। नेक्स्ट है A S C I I represents how many characters, ये कितने करेक्टर्स को रिप्रेजेंट करता है? तो बड़ा इंपॉर्टेंट ये भी दोस्तों, बार बार पूछते हैं ये भी क्वेश्चंस। अब इसमें समझने की ज़रूरत है, इसमें भी पहले तो इसका फुल फॉर्म समझ लेते हैं। American standard code for information interchange इसका फुल फॉर्म होता है। और ये अगर ऐसा सेम क्वेश्चन पूछता है तो आपको 128 पे करना है। मेन इसका 128 होता है, लेकिन एक और होता है 256 भी होता है। तो 256 तब करना है जब यहाँ पे पूछे 8 बिट्स, जैसे ये नॉर्मली 7 बिट्स का होता था, लेकिन अभी 8 बिट्स 8 बिट्स वाला भी कर दिए, तो 8 बिट्स वाले में 256, 7 वाले में 128। नेक्स्ट हमारे सामने which one is not components of IoT, तो इनमें से कौन सा आईओटी का कंपोनेंट्स नहीं है? पीपल, प्रोसेस, कनेक्टिविटी, सिक्योरिटी। तो इसमें आपको करना है सिक्योरिटी, क्योंकि ये सिक्योरिटी जो होता है आईओटी के कंपोनेंट में नहीं आता है। पीपल, प्रोसेस, कनेक्टिविटी ये तीनों आते हैं। ईमेल आने के तुरंत बाद रिप्लाई कर देना चाहिए, ट्रू है या फॉल्स? आपके पास ईमेल आया और आप उसे तुरंत रिप्लाई कर दो, तो आपको इस पे करना है फॉल्स, क्योंकि किसी का मेल आया पहले उसको समझो, जानो, कहीं कुछ गड़बड़ तो नहीं है मामला, उसके बाद सोच समझ के रिप्लाई करना चाहिए, तुरंत ऐसे ही नहीं रिप्लाई कर देना चाहिए। कंट्रोल प्लस डब्ल्यू शॉर्टकट जो होता है किसके लिए होता है?
इसके बारे में मान लो चर्चा करता रहता हूँ, इसको सबको कर लेना चाहिए। बहुत सारे क्वेश्चन दोस्तों बराबर मैं इतना चर्चा करता रहता हूँ आपसे, मतलब थोड़ा क्या होता है कि जब एग्जाम नया नया आता है, जैसे शुरू होता है, मतलब एडमिट कार्ड आ गया सबका, उसके बाद सब सो के उठते हैं, जबकि ट्रिपल सी को थोड़ा सा टाइम देना चाहिए। अस्सी घंटे का कोर्स माना है ट्रिपल सी, माना नहीं जाता, मतलब ट्रिपल सी अस्सी घंटे का कोर्स होता है। तो अस्सी घंटे बोले तो तीन महीने, एक वीडियो मैंने बताया था आपसे, तो उस, कुछ लोग उस पर भी कमेंट कर रहे थे। थ्री मंथ क्यों बोलता हूँ मैं, क्योंकि दोस्तों ये पार्ट टाइम कोर्स है और लगातार अस्सी घंटे थोड़ी पढ़ाई की जाती है। डेली एक घंटे पढ़ोगे ना, एक घंटे डेढ़ घंटे पढ़ोगे, बीच में छुट्टी भी रहेगी, इस हिसाब से अस्सी घंटे का कोर्स होता है। वैसे तीन महीने का बोलते हैं, मतलब मान लिया जाता है। इस तरह से मैं बताता हूँ, सब लोग सिर्फ सर्टिफिकेट चाहिए होता है इसलिए पढ़ते हैं। क्लोज करंट विंडो इसका उत्तर हो जाएगा आपका, ठीक है। क्लोज करंट विंडो मतलब करंट विंडो को बंद करने के लिए होता है। ई मित्र किससे संबंधित है? E governance, social media, I M. तो I am मतलब होता है इंस्टेंट मैसेजिंग वैसे, तो बताइए इन तीनों में से कौन सा है वैसे? तो E governance दोस्तों ये है, E governance से ही संबंधित है मतलब। और आपको मालूम होना चाहिए राजस्थान सरकार, राजस्थान सरकार ने इसको शुरू किया, उसी उसी स्टेट पे शुरू हुआ और ये बहुत सारा सब सुविधाएं देती हैं हमारे मतलब सिटीजन्स को, समझे। तो राजस्थान आपको मालूम होना चाहिए, ई मित्र मालूम होना चाहिए, इसको बढ़ाया भी जाएगा। अभी सिर्फ थर्टी थ्री डिस्ट्रिक्ट्स में ही ये काम कर रहा है। ई वॉलेट और डेबिट कार्ड सेम है, पर क्रेडिट कार्ड इसमें से अलग है। ट्रू है या फॉल्स? तो इसको आपको फॉल्स ही करना है, क्योंकि ई वॉलेट और डेबिट कार्ड भी तो अलग है, दोनों अलग अलग हैं, है ना। तो वो कार्ड है वो फ़ोन पे चलता है, इसलिए अलग ही हो गया सब। प्रोडक्ट टू सम फाइव सेवन, इसका मान कितना आएगा? प्रोडक्ट का मतलब होता है गुणा करना और सम का मतलब होता है जोड़ना। जो मैथ के स्टूडेंट हैं उसको तो आसानी से कर ले जाएंगे। जैसे बॉडमॉस रूल में होता है दोस्तों, बीच में अगर अंदर कोई चीज़ है तो उसको पहले हम लोग सॉल्व कर लेते हैं। जैसे सम लिखा है पाँच सात, मतलब सात और पाँच को जोड़ना है तो पहले अंदर वाला सॉल्व कर लेते हैं, तो सात पाँच बारह हो जाएगा, फिर बचेगा दो और बारह, सम फाइव सेवन के जगह पे बारह हो जाएगा, दो और बारह बचेगा, इधर प्रोडक्ट है मतलब गुणा करना है दोनों को, बारह दूने चौबीस हो जाएगा, तो उत्तर आपका चौबीस हो जाएगा। समझे कि नहीं समझे? एक बार आपको दिखा भी देता हूँ, कॉपी कर लेता हूँ मैं इसको, ऐसे आपको दिखा दूँ ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो, समझ सको।
तो फिर यहाँ से इस पे कर देता हूँ पेस्ट, जो कॉपी किया था पेस्ट करके सीधा मार दिया एंटर। तो ये कुछ काम ने कुछ गलती हो गई इसमें, देखता हूँ इसको डॉट आ गया ना इक्वल से पहले, तो इसको डॉट को हटा देने में, क्योंकि बराबर से शुरू होता है ये, तो ये देखो चौबीस आया है ना, तो ये आपको उत्तर भी हो गया मान लो। इनमें से कौन सा सॉफ्टवेयर का प्रकार नहीं है? इंटरटेनमेंट एप्लीकेशन यूटिलिटी सिस्टम, ये तो मान लो एकदम सा सिंपल है, तो आपको सीधा सीधा इंटरटेनमेंट पे ही कर देना है, कोई सॉफ्टवेयर नहीं है। साढ़े तीन हार्ड डिस्क थ्री पॉइंट फाइव मतलब हार्ड डिस्क की क्षमता कितनी होती है? चौवालीस G M B G B, M B तो होगा नहीं, पहले ख़त्म, बीस एम बी ये भी ख़त्म, तो लड़ाई चौवालीस जी बी और बीस टी बी में ही है। तो इसमें आपको बीस टी बी पे ही करना है, क्योंकि आजकल जो मैक्सिमम बना दिए हैं बीस टी बी वाला हार्ड डिस्क भी बना चुके हैं। रिमोट कंप्यूटर से लोकल कंप्यूटर में फाइल को लाना डाउनलोड कहलाता है। अब इसमें हमें पहले ये अगर मालूम हो रिमोट कंप्यूटर कौन सा होता है, लोकल कंप्यूटर कौन सा होता है, तो काम हमारा हो जाएगा, आसान हो जाता है। रिमोट कंप्यूटर दोस्तों वो होता है जो सर्वर पे होता है। लोकल देखो, लोकल होता है हमारा कंप्यूटर जो हम लोग यूज कर रहे हैं उसको बोलते हैं लोकल कंप्यूटर, है ना। रिमोट कंप्यूटर वो है जो सर्वर कंप्यूटर होता है, उसको रिमोट कंप्यूटर बोलते हैं। जो वेबसाइट आप जब देखते हो कोई, उसमें बहुत सारी चीज़ें दिखती हैं, समझ लो रिमोट पे है, ना कि आपके लोकल पे है, क्योंकि इंटरनेट बंद तो आपका ख़त्म, मतलब वो भी नहीं दिखेगा। तो इसीलिए जो चीज़ इंटरनेट चलाने के बाद दिखे वो रिमोट कंप्यूटर पे ही है हमारा, ना कि हमारे लोकल पे है। बात समझे? तो रिमोट से लोकल मतलब इंटरनेट से जब डाउनलोड करते हो तो उसको डाउनलोड ही बोलते हैं, टू ही हो जाएगा ये। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन हो गया, तो इसको ऐसे ही बोलते हैं। ये भी आपको मालूम होना चाहिए, रिमोट मतलब इंटरनेट पे जो होता है। एम एस पेंट ब्रश में बी एम पी में सेवा होता है, तो बी एम पी मतलब होता है क्या होता है? बिटमैप होता है, और बिटमैप ही एम एस पेंट का फाइल एक्सटेंशन भी होता है। तो आपको इसमें ऐसे ही करना है, कुछ सोचना ही नहीं है, है ना। नेक्स्ट देख लेते हैं, कौन से ब्रांच यूको बैंक ने एल आई सी से दो सौ इकहत्तर करोड़ लेने की बात कही थी? अब यूको, यूको बैंक पहले दे दिया है, अगर मान लो बैंक ना दे तो यूके बैंक का करना है। ऐसे फालतू के क्वेश्चन भी पूछ लेते हैं। ट्रिपल सी का क्वेश्चन है, ये पिछले महीने भी पूछा गया था, उसके पहले भी पूछा गया था। ये, ये दो तीन महीने से ये क्वेश्चन देख रहा हूँ मैं, ट्रिपल सी में चल रहा है। तो इसको आपको कोलकाता करना है, क्योंकि यूको बैंक जो है उसका हेड ऑफिस कोलकाता में ही है, और उसने ही एल आई सी से दो सौ इकहत्तर करोड़ लेने की बात कही थी, क्योंकि कुछ घपला हो गया था, उसी के चक्कर में उस पर वो ठोंक दिया था कि दो सौ इकहत्तर हमको चाहिए भाई। तो यूको बैंक ने किया था, तो कोलकाता उसका हेड ऑफिस है, इसीलिए। डीबीडी कब बना था?
इसमें क्या हुआ दोस्तों, डीवीडी का मतलब पहले समझ लो कि डिजिटल वर्सेटाइल डिस्क इसको बोलते हैं, और ये जानते हो सब लोग कि डीवीडी होता क्या है। अब ये क्या हुआ कि पहले इसको बनाया किसने था, कई सारी कंपनी ने, सोनी, पैनासोनिक, तोशिबा और फिलिप्स, इन सबने, सैमसंग भी शामिल था, सबने मिल के बनाया था। तो बनाया तो उन्नीस सौ पंचानवे में इसको बना दिया था मान लो, तो इसलिए आपको उन्नीस सौ पंचानवे करना है, सेम ऐसे क्वेश्चन आता है तो। और ये उन्नीस सौ छियानवे में इसको रिलीज किया गया, बन गया पंचानवे में, रिलीज हुआ छियानवे में। ये दो बातें पता होना। किसके जैसा वर्क करता है, N E F T, R T G S, cheque, I M P S. तो यूपीआई किसके जैसा वर्क करता है, तो इसमें आपको I M P S करना है, क्योंकि I M P S जो होता है उसको बोलते हैं इमीडिएट पेमेंट सर्विस। तो इमीडिएट का मतलब होता है तुरंत पैसे को ये भेजता है। तो यूपीआई भी वही करता है। तो यूपीआई क्या हुआ कि I M P S के आधार पे ही बनाया गया यूपीआई। तो दोस्तों आज का आखिरी क्वेश्चन यही था और यहीं पे टेस्ट भी आपका समाप्त होता है। आगे भी क्लास ऐसे चलती रहेगी और जिसको जैसे मैंने बताया कि बहुत सारे क्वेश्चन की कमी नहीं है, सुपर मास्टर पूरा पढ़ लिए या फिर समय कम है तो ई बुक लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हूँ मैं पीडीएफ का, उसको जो पढ़ना चाहते हो बुक, मतलब बुक उससे अच्छा कभी हो ही नहीं सकता, क्योंकि जैसे मैंने बताया कि हर बार वो अपडेट मैं करता हूँ, हर महीने अपडेट वाला रहता है उसमें, ठीक इस महीने भी अपडेट हो चुका है उसमें, एक एक्स्ट्रा सुपर क्लास उसमें है। तो पढ़ाई जो कर लिया ना अच्छे से, उसको पास होने से कोई रोक नहीं सकता है। तो दो क्वेश्चन आपके लिए, उससे पहले आपसे छोटा सा रिक्वेस्ट है, वीडियो को सबको लाइक करना बहुत जरूरी है, तो लाइक कर देना सब लोग। और जो लोग नए हो चैनल पर, चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी जरूर दबा देना। और एक मेरा दूसरा चैनल भी है दोस्तों, उसको भी सब लोग सब्सक्राइब करना, उसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ, उस पर मोटिवेशनल वीडियोज़ बनाता हूँ। तो आते हैं क्वेश्चन पर आपके सामने। कल पूछा था कि कोबोल स्टैंड फॉर, तो कॉमन बिजनेस ओरिएंटेड लैंग्वेज इसका फुल फॉर्म होता है। और लिब्रे ऑफिस राइटर का फाइल एक्सटेंशन क्या होता है, तो राइटर पूछे तो ओडीटी होता है उसका, और बाकी अगर स्प्रेडशीट मतलब कैल्क पूछ ले तो ओडीएस, और अगर क्या ये ओडीपी होता है उसका प्रेजेंटेशन का ओडीपी। ये क्या होता है, पावर पॉइंट नहीं बल्कि इसमें इम्प्रेस बोलते हैं उसको लिब्रे ऑफिस में। और इंडिया के फर्स्ट सुपर कंप्यूटर का क्या नाम है ये बताना है आपको, और गीगो शब्द किससे संबंधित है ये भी बताना। दोनों बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दोनों का आंसर कमेंट बॉक्स में दे रहा है सभी को। तो कोई डाउट हो मुझे बताना। सभी को ऑल द बेस्ट और बेस्ट ऑफ लक। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।